नमस्कार, दूरदर्शन के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। ये कहा जाता है कि सशक्त राष्ट्र ही समृद्ध राष्ट्र बन पाता है और सशक्त राष्ट्र तब बनता है जब उस राष्ट्र के अधिकांश नागरिक स्वस्थ रहते हैं, पोषित रहते हैं और बीमारियों से दूर रहते हैं। जब बीमारियों से दूर रहने की बात आती है तो बात आती है उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता की, और रोग प्रतिरोधक क्षमता जुड़ती है दिनचर्या के साथ, और दिनचर्या का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है आहार। आप किस प्रकार का आहार लेते हैं उसी के आधार पर आपका शरीर तैयार होता है, और यदि आप केवल जो जीभ को अच्छी लगने वाली चीज़ें अपने आहार में शामिल करते हैं, यदि आप पोषण युक्त आहार नहीं लेते हैं तो कहीं ना कहीं बीमारियों की चपेट में आने की संभावना अधिक रहती है। एक शब्द पोषण और कुपोषण ये खूब चलता है, और जब भी हम चिकित्सकों के पास जाते हैं, उनसे चर्चा करते हैं तो इन विषयों पर भी निश्चित रूप से ध्यान दिया जाता है। कुपोषण और तपेदिक इस विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में पधारे हैं डॉक्टर जगदीश सिंह जी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर जगदीश सिंह जी वरिष्ठ शिशु रोग विशेषज्ञ हैं और साथ ही आप लंबे समय से आहार के विषय को लेकर भी जागरूकता के कार्यक्रमों से जुड़े रहते हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब, आपसे जानकारी यही चाहेंगे कि वास्तव में पोषण किसे कहा जाए और कुपोषण किसे कहा जाए।
पोषण एक तरह से हर व्यक्ति के लिए, हर जो जीवित अवस्था में है उन सब के लिए जो उनको अपना वर्चस्व बनाए रखने के लिए जो कुछ खाते हैं या जो कुछ खाना जाना चाहिए उसे पोषण कहते हैं।
जी।
मगर जब बात आती है बच्चों की और माताओं की और बड़ों की सबकी, तो उसमें पोषण जो है वो बहुत एक महत्वपूर्ण बिंदु उठ के आता है।
जी।
और ख़ास करके नवजात शिशुओं में जैसे माताएं अच्छा अगर भोजन लेती हैं तो गर्भस्थ शिशु को भी वो अच्छा पोषण दे पाएंगी और बच्चा बच्चा जो है वो हेल्दी पैदा होगा।
हम्म। जी। जी।
और बच्चा जब हेल्दी पैदा होता है तो जैसे आपने बताया समाज भी अच्छा होगा और आगे आने वाली पीढ़ियां भी अच्छी होंगी।
हम्म। हम्म।
तो बच्चे के लिए जो नवजात शिशु है उसके लिए सबसे अच्छा आहार है माँ का दूध, जो पहले घंटे में ही शुरू करवा देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जो ये देखा गया है कि लगभग 18 से 20 प्रतिशत माताएं ही बच्चों को पहले घंटे में दूध पिला पाती हैं, बाकी काफ़ी समय देरी के बाद पिलाया जाता है। तो कुछ बच्चे जो जन्म के टाइम कोलोस्ट्रम एक जो सबसे पहला जो दूध गाढ़ा पीला गाढ़ा दूध आता है उससे वंचित रह जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और उसमें बहुत सारी जो चीज़ें हैं जैसे प्रोटीन भी उसमें जैसे यूजुअली तीन परसेंट चार परसेंट तक होता है, उस वक्त उसमें प्रोटीन की मात्रा भी सबसे ज़्यादा होती है, यानी दस प्रतिशत तक होती है।
हम्म।
तो संपूर्ण आहार जिसको कह सकते हैं बच्चे के छः महीने तक तो माँ का दूध ही संपूर्ण आहार है, उसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत कहीं भी नहीं है।
तो डॉक्टर साहब, जिस तरीके से आपने बताया नवजात शिशुओं के लिए तो जो माँ का दूध होता है वो प्रथम आहार वही होता है और पोषण भी उसमें सर्वाधिक होता है।
बिल्कुल।
हम चर्चा ये करना चाहेंगे कि सामान्य व्यक्तियों के लिए जब हम बात करते हैं, कोई भी व्यक्ति बीस वर्ष का है, पच्चीस वर्ष का है, वो व्यक्ति स्वस्थ है या कुपोषित है, एक सामान्य रूप से समाज में हीमोग्लोबिन की बात चलती है कि हीमोग्लोबिन का स्तर ठीक होना चाहिए, उसके अलावा और क्या कुछ पैरामीटर्स ऐसे ध्यान में आते हैं कि जिस व्यक्ति को देख के कहा जा सके कि ये स्वस्थ है, कुपोषित नहीं है?
बिल्कुल। हाँ। यस। इसमें दो चीज़ें हैं, जैसे हम बच्चों में हम डिफाइन करते हैं कि जैसे बच्चे का एक तो वज़न कितना है, जैसे वो पहले से परिभाषित है कि इस उम्र में इतना वज़न होना चाहिए।
हाँ।
जैसे एक साल में बच्चे का 10 से साढ़े दस किलो वज़न होना चाहिए।
हम्म।
अगर एक साल का बच्चा लिया और उसमें वज़न अगर अपने को लगता है छः किलो या सात किलो ही है तो वो बच्चा वज़न से कुपोषित है।
हाँ। हम्म हम्म।
उसी तरह से अगर हम लंबाई लेते हैं तो वो लंबाई भी उसके प्रोपोर्शनेट में अप, वो पहले से परिभाषित है, उस परिभाषा से अगर बच्चा डिबेट करता है तो वो कुपोषित है।
जी। जी।
लेकिन अपन अब जो बात कर रहे हैं वो नीचे वाले लेवल पे, यानी जो बच्चों का वज़न कम है या लंबाई कम है वो, लेकिन उसके उलट या उसके रिवर्स जो है कुछ बच्चों का आजकल देखा गया है कि ओबेसिटी यानी वज़न ज़्यादा बढ़ता है, वो भी कुपोषण की श्रेणी में आता है।
हाँ हाँ। हम्म।
उस पर भी उतना ही ज़्यादा ध्यान दिया जाने की ज़रूरत है जितना कि कुपोषित बच्चों के लिए।
हम्म हम्म। कई बार माता-पिता बड़े प्रसन्न होते हैं, बच्चा अच्छा दिखने में दिखने में बहुत अच्छा है, हृष्ट-पुष्ट दिखता है और घर परिवार में भी देखते हैं कि जो बच्चे थोड़े से मोटे ताज़ा दिखते हैं, बहुत प्रेम स्नेह मिलता है, लेकिन वास्तव में उनको ये देखकर ये नहीं कहा जा सकता है कि वो उनका पोषण ठीक है।
उनकी लंबाई और वज़न का एक अलग से एक, एक अनुपात जो है, एक बॉडी मास इंडेक्स एक कहते हैं जिसका, वो उससे भी निकाला जाता है।
अनुपात है वो। जी।
और दूसरा होता है कि उन लोगों का वेलोसिटी ऑफ ग्रोथ, यानी कि एक अलग से उनके ग्राफ बने हुए हैं, उस ग्राफ के अनुसार चलता है कि नहीं।
हम्म।
जब आप, आप अच्छे शिशु रोग विशेषज्ञ पे या हमारे जेके लोन अस्पताल में आएंगे तो आपको ये पता लगेगा कि हम क्या बात कर रहे हैं। एक ग्राफ दिया होता है कि इस उम्र में इस लेवल पे ऊंचाई इतनी है और आपका वज़न इतना है, तो उससे हम उसको परिभाषित कर लेते हैं।
हाइट, हाँ, वजन इतना है। जी।
उससे अगर वो नाइन्टी फिफ्थ परसेंटाइल से ऊपर जाता है या थर्ड परसेंटाइल से नीचे रह जाता है तो वो बच्चे कुपोषण की श्रेणी में आते हैं।
हम्म हम्म। डॉक्टर साहब, जानना ये भी चाहेंगे कि जब हम रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता और पोषण, इनमें किस तरीके से क्या संबंध है?
बिल्कुल, बहुत बड़ा तारतम्य है इसमें। जैसे रोग प्रतिरोधक क्षमता, जैसे माँ का दूध में सब चीज़ें होती हैं, यानी वो बैलेंस डाइट है, इससे ज़्यादा बैलेंस कोई हो नहीं सकती। लेकिन छः महीने के होते होते उसके बाद उस बच्चे को बाकी चीज़ें, यानी जो उसका सप्लीमेंट्री फूड देना और कॉम्प्लीमेंट्री फूड्स देना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ साथ उसके बाद छः महीने के बाद बच्चे के दांत आना शुरू हो जाते हैं, यानी आंतें उसके लिए तैयार हैं कि वो खाना खा सकता है बच्चा।
जी। हम्म।
तो शुरुआत में थोड़ा दाल का पानी, चावल का पानी, ये चीज़ें धीरे धीरे दें।
हम्म हम्म।
साथ में इम्यूनिटी, जो इम्यूनिटी की बात आती है वो बच्चों में मिलती है, जैसे वैक्सीनेशन से ये एक्टिव इम्यूनिटी देते हैं, जो जो मदर के अंदर से दूध से जो मिली है, जैसे बाकी बहुत सारी इम्यूनोग्लोबुलिन ए और बहुत सारी रोग प्रतिरोधक क्षमताएँ जो हैं मदर ने दे दी हैं बच्चे को, जो माँ के पास थी वो दे ही दी हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
उसके बाद हम वैक्सीनेशन के थ्रू बच्चों को रोगों से लड़ने की क्षमता देते हैं।
हम्म हम्म।
बाकी जो आहार हैं, खास करके वो आहार जो कलर्ड हैं, जैसे गाजर है या जैसे अपन ये कहें शिमला मिर्च है, या जो कलर्ड फूड हैं, उनमें ये इम्यूनिटी वर्धक जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा होती हैं।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
इम्यूनिटी अकेली सिर्फ अपनी सोचें कि भाई इम्यूनो जैसे खिलाने से ज़्यादा खिलाने से बढ़ेगी, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म।
बाकी तत्व भी होते हैं जिससे वो इम्यूनिटी उस पर्टिकुलर रोग के लिए लड़ने के लिए तैयार रहता है बच्चा उसके लिए।
हम्म हम्म।
जैसे रोग से संबंधित बात कहें तो अपन रोग का नाम आते ही अपन लगता है कि निमोनिया है, TAPEDIK है या कुछ ये चीज़ें हैं, ये ये इनसे लड़ने वाला यही नहीं, उसके साथ साथ आपके बच्चे में विटामिन्स की कमी है, मिनरल्स की कमी है, उसके लक्षण क्या हैं वो भी अपने को देखने हैं,
हम्म। तो कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि भोजन जो है बच्चों का खास तौर पर वो रंग बिरंगा होना चाहिए, अलग अलग रंगों के फल सब्जियां उसमें होने चाहिए।
वही बहुत बिल्कुल, जिससे क्या है कुछ बच्चों में ये होता है कि बच्चे खाना खाते हैं लेकिन वो खाना नहीं खाना चाहते कि भाई हमें ये दिखने में ही अच्छा नहीं लग रहा।
जी।
तो विजिबिलिटी भी अच्छी होनी चाहिए, उसका दिखने में भी अच्छा होना चाहिए, उसकी खुशबू भी ठीक हो बच्चे का, उसका स्वाद भी ठीक हो। उसके साथ साथ ये देखें उसकी कैलोरीज अच्छी हों, उसके विटामिन्स या मिनरल्स वो उसमें मेंटेन रहें।
हम्म हम्म।
खास करके उन जैसे खास करके अगर अपन मोटे अनाज की बात करते हैं तो मोटे अनाज में जो ही मोटा अनाज लेते हैं तो अपने को लगता है दिखने में अच्छा नहीं है, लेकिन वो बच्चों को ये समझाना ज़रूरी है। और रादर मैं तो ये कहूँगा कि हर पाठ्यक्रम में जो दिया गया है उनमें ये साफ साफ बताया गया है कि ये जो मोटे अनाज हैं ये उसमें फाइबर बहुत अच्छा होता है जो अपने शरीर के लिए बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
उसके साथ साथ प्रचुर मात्रा में मिनरल्स होते हैं, प्रचुर मात्रा में उनमें विटामिन्स होती हैं, तो वो लेना अति आवश्यक है।
डॉक्टर साहब, आपने अभी चर्चा के दौरान कहा कि सामान्यतया छः सात महीने की आयु में छोटे बच्चों के दांत आने प्रारंभ हो जाते हैं। यदि बच्चे को ठीक से पोषण मिल रहा है तो दांत आसानी से आते हैं, लेकिन बहुत से अभिभावकों के मन में एक प्रश्न ये भी रहता है कि ठीक है, दांत आने का जो ये क्रम है ये छः सात महीने से प्रारंभ होता है और लगभग एक डेढ़ डेढ़ दो वर्ष तक ये प्रक्रिया चलती है, लेकिन जब दूध के दांत टूट के और नए दांत आते हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं उसमें भी कैल्शियम का एक महत्वपूर्ण योगदान रहता है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो ये कई अभिभावकों से जिनसे चर्चा होती है, ये इस बात के लिए चिंतित रहते हैं कि बच्चा सात वर्ष का होने को आया और अभी तक एक भी दूध का दांत नहीं टूटा, तो क्या इसका भी कोई पोषण से संबंध है?
बिल्कुल है, पोषण से संबंधित है। बेसिकली पोषण से जो नीचे नया जो दांत आ रहा है वो ही उसको एक हल्का सा प्रेशर भी उससे रहता है कि ऊपर जो दूध के दांत हैं वो उसके बाद गिरना शुरू हो जाते हैं।
जी।
उसके साथ नीचे वाले दांत की बढ़ोतरी होना यानी ग्रोथ होना ज़रूरी है।
तो उसकी भी कोई आयु कुछ ऐसी निर्धारित की गई है?
हाँ बिल्कुल, छः साल के बाद में ये दांत गिरना शुरू हो जाते हैं। हर उम्र उसके बाद में ग्यारह से बारह साल तक लगभग लगभग सारे दांत रिप्लेस होते जाते हैं। अठारह साल तक ये प्रक्रिया पूरी होती है।
जी डॉक्टर साहब, जैसे अभी अपन ने चर्चा की कि यदि पोषण ठीक से नहीं मिलता है तो बहुत सारी बीमारियाँ होने का खतरा बना रहता है।
हम्म।
उन्हीं में से निमोनिया भी होता है बच्चों में, ख़ास तौर पर हम लोग देखते हैं। तपेदिक जो बीमारी है, टीबी, उसकी भी बहुत चर्चा होती है और बहुत एक दौर में तो लोग घबराते थे उसके नाम से। हम चाहेंगे कि तपेदिक के बारे में भी आप हमारे दर्शकों तक जानकारी पहुंचाएँ।
बहुत अच्छी बात आपने पूछी है, क्योंकि तपेदिक की वजह से भी जो पोषण अगर अच्छा तपेदिक वाले पेशेंट को भी पोषण अगर अच्छा दिया जाता है, प्रोटीन डाइट ज़्यादा अच्छी दी जाती है, मिनरल डाइट अच्छी दी जाती है, तो वो तपेदिक का जो कुप्रभाव है वो कम होता है।
हम्म।
और ये देखने में आया है कि लोग ये सोचते हैं कि ये बीमारी बड़ों के लिए है, नहीं, ये बिल्कुल गलत बात सोचते हैं।
हम्म।
ये नवजात शिशुओं में यानी जो बच्चा जन्मा है उसके भी टीबी देखी गई है, और ख़ास करके जो एचआईवी संक्रमित मदर्स होती हैं उन बच्चों में ये ज़्यादा देखने में आता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन बच्चों में इनके लक्षण थोड़ा सा बड़ों से अलग हो सकते हैं।
जी। अलग होते हैं।
बच्चा जैसे खाना नहीं खा रहा है, बच्चे का वज़न नहीं बढ़ रहा है या बच्चे का वज़न कम हो रहा है, नहीं बढ़ना और कम होना दोनों अलग अलग बातें हैं।
हम्म। जी।
तो ये भी उसी की श्रेणी में आता है। अगर दो हफ्ते से ज़्यादा बच्चे को बुखार है, दो हफ्ते से ज़्यादा खांसी है और बच्चे का वज़न स्टेटिक है, तो अपने को सोचना चाहिए कि बच्चे को कहीं तपेदिक के लक्षण तो ये नहीं है। तो उसके लिए एक जांच है, हमारा डॉट सेंटर हर जगह खुले हुए हैं, उसमें एक डिफाइंड प्रोटोकॉल है, उसके तहत हमें जाना होता है।
हम्म, हम्म।
उनकी थूक की जांच, और थूक जो बच्चा थूक नहीं पाता है तो उसका पेट से पानी सुबह सुबह खाली पेट उनको जाना पड़ता है अस्पताल में, वो लेकर के उसकी जांच भिजवाई जाती है। वो सरकार के पार्ट पे इतनी महंगी जांच है, मैं नहीं नाम लेना चाहूँगा, उसको जिसको सी बी नाट कहते हैं, कार्ट्रिज बेस होता है, न्यूक्लिक एसिड एम्पलीफिकेशन टेस्ट, यानी उसका वो जीन को मल्टीप्लाई करके देखा जाता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
वो सरकार वहन करती है और बच्चे का इलाज, कहीं बच्चे को रेजिस्टेंस तो नहीं है।
हम्म।
इसमें ये नहीं है कि टीबी का इलाज नहीं हो सकता, टीबी का इलाज हर कॉर्नर से हर तरह से हो रहा है, बट आजकल क्या है, टीबी में रेजिस्टेंस आ गया है, यानी जैसे
मैं जानना यही चाह रहा था कि तपेदिक का, टीबी का जो उपचार उपचार है उसके बारे में अक्सर लोग ये कहते हैं कि व्यक्ति को बहुत जल्दी आराम तो आ जाता है, लेकिन फिर से दोबारा उसकी गिरफ्त में व्यक्ति आ जाता है, उस पर प्रकाश डालिए।
ये बहुत बड़ी बात है आपके कहना कि इसमें जो रेजिस्टेंट टीबी है, यानी जो जिस व्यक्ति को टीबी की रेजिस्टेंस आ गई, यानी जो डिफाइन हो गया कि वो उस बच्चे में, उस पर्टिकुलर आदमी में रेजिस्टेंस रेजिस्टेंट टीबी है, तो वो रेजिस्टेंट वो टीबी अगर किसी को लगती है तो उसके भी रेजिस्टेंट टीबी होने के चांसेस हैं।
हम्म। जी।
यानी वो एकदम से जो साधारण टीबी की दवाइयाँ हैं उनसे ठीक नहीं होगा, वो एक समाज की बहुत बड़ी बर्डन है।
हम्म।
इसलिए ये सीबीनाट टेस्ट कर के इस किया ही इसलिए जाता है कि किन्हीं दवाइयों से वो वो रेजिस्टेंट तो नहीं है, वो दवाई हो सकता है उसके काम नहीं कर रही हो इसलिए वो ठीक नहीं हो रहा हो।
हम्म।
और उसके बहुत सारे कारण हैं, जैसे साथ में एचआईवी का संक्रमण है, उसके साथ साथ अगर वो दवाइयाँ पूरी नहीं लेता है या बीच में छोड़ देता है तो वो समाज के लिए बर्डन बनता जाता है। उसको रोकने के लिए सरकार कार्यरत है और ट्यूबरकुलोसिस का इरेडिकेशन का प्रोग्राम, यानी अब समूल टीबी को नष्ट करने की तरफ हम अग्रसर हैं।
डॉक्टर साहब, आपसे जानना ये भी चाहेंगे कि टीबी का जो कारण है, वैसे तो सामान्यतः ये कहा जाता है कि जो बीमार व्यक्ति होता है उसके संक्रमण से जो है वो दूसरे लोगों में टीबी पहुंचती है, लेकिन क्या कुपोषण से भी इसका कुछ संबंध संपर्क है?
बिल्कुल है, बिल्कुल है। कुपोषण, अगर कोई व्यक्ति कुपोषित नहीं है तो उसके इस टीबी के लगने के चांसेस और कम हो जाते हैं, क्योंकि उसकी इम्यूनिटी, जैसे आपने बताया कि उसकी अच्छी इम्यूनिटी है, उसकी प्रतिरोधक क्षमता अच्छी है और जो हमने टीबी से बचाव का जो टीका दिया गया था उसको वो सस्टेन कर रहा है तो उसके टीबी नहीं होगी।
हम्म हम्म। हम्म
लेकिन फिर भी अगर वो उसके संपर्क में आता है तो वो जो एडवांस टीबी होती है, जैसे दिमागी टीबी हो गई या जैसे ऐसी टीबी जो जिसका इलाज संभव नहीं है, वो टीबी उसके नहीं होगी। जिसकी इम्यूनिटी अच्छी है, चाहे हम लोग जैसे वैक्सीनेशन के थ्रू गई है या उसकी खुद की इम्यूनिटी अच्छी है तो।
हम्म हम्म। जी, तो इस प्रकार से हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि भोजन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जो यदि नियमित रूप से बच्चों को खिलाते हैं तो बच्चे कुपोषण से भी दूर रहेंगे, उन्हें पर्याप्त पोषण भी मिलेगा और वे बीमारियों से भी दूर रहेंगे। लेकिन इस दौर में जब देखते हैं कि विज्ञापनों का बोलबाला है और जो बच्चे टीवी पर देखते हैं इस प्रकार के बहुत सारे खाद्य पदार्थ ऐसे होते हैं जिनके विज्ञापन चारों तरफ देखने को मिलते हैं। बिस्किट होते हैं, इनमें कुछ विशेष प्रकार की खुशबू होती है, कुछ नूडल्स होते हैं जो खाने में हो सकता है बच्चों को बहुत स्वादिष्ट लगते हों, लेकिन उनमें वास्तव में पोषण कितना है ये एक गंभीर विषय है और निश्चित रूप से सभी अभिभावकों को भी इस ओर ध्यान देना चाहिए। डॉक्टर साहब, आपसे जानना वही चाहेंगे कि कोई प्रमुख पाँच छह चीज़ें क्या हो सकती हैं भोजन में जिससे बच्चों को पर्याप्त पोषण मिल सके।
जैसे खास करके सुबह के वक्त जैसे अपन दूध बच्चे को दें, जैसे कम से कम दो गिलास दूध दें, डिपेंड करता है कि कौन सी उम्र का बच्चा है और कौन सी उम्र में कितना चाहिए उसको।
जी।
उसके साथ साथ योगर्ट या दही, दही दूध से ही बनता है, उसके साथ साथ उसमें बहुत सारे ऐसे जीवाणु होते हैं जो आपके आंत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और वो दवाई का काम भी करते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
दूसरा, दही लेना सुनिश्चित करें। उसके बाद आप जैसे स्वीटनिंग एजेंट, जैसे अपन चीनी लेते हैं, चीनी की जगह चीनी को रिप्लेस कर दीजिए, उसकी जगह गुड़ लेना शुरू करें। गुड़ में बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, आयरन उसमें प्रचुर मात्रा में होता है, उसके साथ में क्योंकि वो रिफाइंड नहीं होता है इसलिए उसमें फाइबर भी होता है।
डॉक्टर साहब, लेकिन गुड़ के लिए बहुत लोग ये कहते हैं कि गुड़ सर्दी में ही खाना चाहिए, गर्मी में कम खाना चाहिए उसका।
नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, गुड़ से ही चीनी बनती है।
अच्छा।
चीनी रिफाइंड है, इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है, बट उसमें बहुत सारी चीज़ें अपन लोग छोड़ देते हैं जो कि ठीक नहीं है।
जी।
हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाली चीज़ है चीनी, मतलब मेरा मतलब है कि जैसे जो डायबिटीज़ को बढ़ाने वाली चीज़ें हैं वो ये है, और इसमें गुड़ बहुत ठीक रहता है।
हम्म हम्म। जी। तो दूध हो गया, दही हो गया, गुड़ हो गया, इनके जी।
गुड़ हो गया, उसके साथ में जैसे आप फिर भी लेना चाहते हैं, जैसे आपको लगता है और बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ानी है, आपको अच्छा लगता है, तो शहद एक बहुत अच्छा
जी।
उपचार की तरह एक मेडिसिन के रूप में भी है और वो लिया जा सकता है, लेकिन वो प्राकृतिक होना चाहिए, नेचुरल शहद होगा तो ही वो आपके काम करेगा।
जी।
उसके बाद है जैसे जितने भी मोटे अनाज हैं जिनमें फाइबर होना चाहिए या पत्तेदार सब्जियां हैं, वेजिटेबल्स हैं जिसमें कलर्ड फ्रूट्स हैं, जो कलर्ड फ्रूट्स हैं, जो सीजनल फ्रूट्स हैं, जैसे जो सीज़न में जो फ्रूट आया वो खाना चाहिए बच्चों को, उसकी आदत डालें।
हम्म।
और घर वाले कहते हैं कि जैसे केला खाना है, केला सबसे अच्छा है, कैल्शियम का बहुत अच्छा प्रचुर मात्रा में उसका प्रचुर उसका उसकी मात्रा होती है, अच्छी कैलोरी का सोर्स है और बहुत सुपाच्य है और हर उम्र का बच्चा खा सकता है छः महीने के बाद में।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ें बेसिकली अपने उसमें भोजन में ऐड करें, लेकिन इनके साथ साथ ये ध्यान ज़रूर रखें, सफाई का ध्यान रखें। ऐसा नहीं कि बिना पत्ते पत्तेदार सब्जियां तो खा ले आए लेकिन उनको बिना धोए खाना शुरू कर दिया, ये ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी।
साफ़ सफाई का ध्यान रखें, हाथों को धोएं, उसके बाद में उसको अच्छे से पकाएं जिसके लिए डिफाइंड है। ऐसा भी नहीं हो कि उसको ओवर कुक हो जाए यानी ज़्यादा पक जाए, वो भी ठीक नहीं है, लेकिन उसको प्रॉपर धो के प्रॉपर साफ़ करके ही खाना शुरू करें।
हम्म हम्म। तो डॉक्टर साहब का कहना है कि बच्चों को कुछ ये पाँच छः चीज़ें ऐसी हैं कि ये यदि आप नियमित देते हैं तो वे निश्चित रूप से पोषित रहेंगे, कुपोषण की श्रेणी में वे नहीं आएंगे। आप शुरुआत दूध से कर सकते हैं, दूध, दही और चीनी के स्थान पर डॉक्टर साहब का कहना है कि जहाँ तक हो सके प्राकृतिक रूप से जो आ, मीठा तैयार होता है, शहद होता है या गुड़ आप बच्चों को दे सकते हैं।
हम्म।
साथ ही हरी पत्तेदार सब्जियां आज के इस खान पान में शायद शहरी क्षेत्रों में इनका इनकी मात्रा बहुत कम हो गई है, उस तरफ भी ध्यान देने की आवश्यकता है। साथ ही कलरफुल फ्रूट्स की बात डॉक्टर साहब ने कही है, अलग अलग रंगों के जो फल होते हैं उनमें अलग अलग प्रकार के विटामिन्स होते हैं, अलग अलग प्रकार के उनमें मिनरल्स होते हैं।
मिनरल्स होते
और साथ ही एक महत्वपूर्ण बात और डॉक्टर साहब ने कही है कि अनाज जो हम काम में लेते हैं उसमें भी विभिन्न प्रकार के अनाज काम में लें, खासतौर पर मोटे अनाज हम काम में लें। और केंद्र सरकार की ओर से भी इस दिशा में लगातार जागरूकता के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं।
बिल्कुल।
मोटा अनाज अधिकाधिक उपयोग करें। और मुझे ध्यान आता है आज के लगभग तीन दशक पहले तक सामान्य रूप से घरों में जो सीजनेबल अनाज आते थे, जैसे सर्दी में बाजरा आ गया, गर्मी में जौ आ गया, ज्वार है, मक्का है, तमाम तरह के अलग अलग प्रकार के मोटे अनाज का उपयोग किया जाता था। और अनेक विशेषज्ञों का तो यह भी कहना है कि यदि आपको मधुमेह से बचना है, आपको डायबिटीज से बचना है, तो भी आपको अनाज बदल बदल कर खाने चाहिए। डॉक्टर साहब, अभी इस दौर की यदि हम बात करें, पिछले दो ढाई वर्ष में पूरी मानव सभ्यता ने कोरोना से जंग जीती है एक प्रकार से, लेकिन अभी पिछले कुछ दो तीन महीने से एक ये बात सुनने में आती है कि जो इस समय खांसी जुकाम खासतौर पर बच्चों में हो रहे हैं, वो खांसी जुकाम जो छः दिन सात दिन में ठीक हो जाया करता था, लगभग पंद्रह दिन वो ले रहा है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
क्या लगता है, क्या ये केवल रोग प्रतिरोधक क्षमता का प्रभाव है या कोरोना का प्रभाव आ गया, या फिर ये जो खांसी जुकाम का वायरस है ये भी म्यूटेट हो गया है?
नहीं, ऐसा नहीं है। ये यूजुअली इन दिनों में जब बारिश कभी कभी जा रही है, कभी जा रही है, इस तरह से करके जैसे जो वायरल इन्फेक्शंस हैं वो ही ज़्यादा हैं। ये इन्फ्लुएंजा वाले वायरसेज हैं, इनका थोड़ा सा आपस में ये हर वक्त म्यूटेट होते रहते हैं, थोड़ा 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 उसका अपना स्वरूप बदलते रहते हैं।
हम्म।
ये कोई ख़तरनाक नहीं है, लेकिन हालांकि यस, इसमें खांसी थोड़ा लंबे समय तक रहती है, बुखार आ रहा है वो सर्दी लग के आ रहा है बच्चों के साथ में शुरुआत में, उसके बाद में खांसी थोड़ी ऐसा लगता है बड़ी है, उसमें इन्फेक्शन जो सेकेंडरी उसके बाद जो तीन से पाँच दिन तक रह जाती है खांसी, और उसके बाद जब रहती है तो बच्चे में रोग प्रतिरोधक क्षमता जो हम बात कर रहे हैं वो कम हो जाती है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
उस दौरान जो सेकेंडरी इन्फेक्शन के साथ भी कुछ बच्चे आ रहे हैं, दोबारा से निमोनिया हो जाता है, निमोनिया के कॉम्प्लिकेशन जैसे फेफड़ों में पानी भर गया, कुछ इस तरह की चीज़ें भी आ रही हैं।
डॉक्टर साहब, जब हम कुछ समझदार बच्चों की बात करते हैं जिनकी आयु छः सात वर्ष से ऊपर की हो जाती है, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए हम उनको जो आहार देते हैं वो सामान्य रूप से खा लेते हैं। उनको यदि थोड़ा बहुत खेलना कूदना ये भी हो जाता है, प्राणायाम वगैरह भी हम उनको बता सकते हैं, वो कर सकते हैं। लेकिन जो छोटे बच्चे हैं ख़ासतौर पर, जिनसे ज़्यादा हम ये उम्मीद नहीं कर सकते कि वो कोई अनुलोम विलोम करेंगे, और जिनके भोजन में भी अब आजकल जिस तरीके की नई जनरेशन की हम बात कर रहे हैं कि बिना मोबाइल के कुछ खाते नहीं हैं, तो उनको ये चीज़ें कुछ खिलाना भी कठिन रहता है।
हम्म। <laughs>
तो क्या आ, किया जाए कि उनको पर्याप्त जो है वो पोषण भी मिले और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी उनकी बढ़े?
बिल्कुल बिल्कुल, इसके लिए ये बहुत बड़ा इश्यू बनता जा रहा है, क्योंकि जो एडवर्टाइजमेंट्स आ रहे हैं उनको एट पार अपन खाने को अपन नहीं रख पा रहे हैं अपने को, तो उसमें आपके खाने का विजुअल इंप्रेशन इतना अच्छा होना चाहिए। जैसे अपन कलर्ड बात की तो कलर्ड फ्रूट्स वगैरह को आप इतना अच्छे से सजा के रखें, आपके फूड को इतना अच्छे से गार्निश करें कि बच्चे अट्रैक्ट होकर उसकी तरफ आएँ।
हम्म हम्म।
दूसरा, उसकी खुशबू ऐसी होनी चाहिए जिससे कि वो बच्चा उसके पास आए पहले।
मतलब ये माताओं के लिए नया चुनौती का समय हो गया है।
माताओं के लिए है, हाँ, बेसिकली उसके साथ में जैसे ऑयली ऑयल है, कुछ जो स्मेल लेस ऑयल्स हैं जिसमें खुशबू नहीं आती है, वो ऑयली ऑयल वगैरह जैसे सैलड में डाल दिया आपने, जैसे ब्रेड वगैरह के साथ में आपने चीज़ लगाया या कुछ भी लगाया, उसके साथ में ऑलिव ऑयल डाल दिया आपने, बटर लगा दिया, तो वो क्या है बच्चा उसके बहाने खा लेगा। और अगर आप ये सभी भाई कहीं भी ये फूड बन रहा है वो भी तो बनाने वाले लोग वही हैं, तो अपन उसको उसी तरह की चीज़ों को घर पे भी बनाया जा सकता है, सेम चीज़ों को, जिसका
पर डॉक्टर साहब एक इसके अलावा दूसरी जब हम बात करते हैं तो दूसरे जो सामान्यतः जंक फूड हम जिनको कहते हैं, pizza, burger, pasta, biscuit, chips, ये जो चीज़ें हैं, इनके लिए बच्चों को इनको खिलाने के लिए कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। ये ये अंतर क्यों है?
अंतर इसलिए है कि इसमें बेसिकली तो आपको एक तो घर वालों को सिर्फ पैसा पे करना है और वो मिल जाती है रेडीमेड। उसमें वो रिफाइंड चीज़ें होती हैं क्योंकि उनकी शेप और कलर वो देने के लिए वो चीज़ें इंग्रेडिएंट्स और जो फाइबर उसमें से निकाल दिए जाते हैं, तो वो चीज़ दिखने में अच्छी हो जाती है, लेकिन वो आपके लिए पोषण के लिए ठीक नहीं है।
हम्म। जी।
इसके जो दुष्प्रभाव हैं हम रोज़ाना देखते हैं, हमारे पास आते हैं बच्चे, तो उन बच्चों को हम देखते हैं कि ये जो बच्चे ये चीज़ें ज़्यादा खाते हैं वो बाद में जाके जैसे दांतों की प्रॉब्लम्स है, फेफड़े का संक्रमण है, गले का संक्रमण है, फिर उन बच्चों में देखने ओबेसिटी यानी उन बच्चों में बहुत ज़्यादा आ रही है, तो उसको बाद में उनको संभालना बहुत मुश्किल हो जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
रूटीन लाइफ बच्चों में डायबिटीज़ बहुत जल्दी शुरू हो जाती है, बच्चों के ओबेसिटी की वजह से बच्चों में जोड़ों के विकार, ये चीज़ें पहले से शुरू हो जाती हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन ये बच्चा समझने को तैयार नहीं है, माँ बाप अपने इमोशनल होकर उसको समझना नहीं चाहते और ये उस प्रक्रिया को वो कंटिन्यू रखना चाहते हैं किसी न किसी प्रकार से। डॉक्टर साहब ये तो खाता ही नहीं इसलिए हमें ये खिलाना पड़ता है। नहीं, ये आप घर पे अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं और कोई प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है। बच्चे को उस चीज़ को देने के लिए रखें उसको, पहले रूटीन अपना खाना खिलाएं, उसके बाद वो चीज़ देना तो वो ज़्यादा उसका असर नहीं होगा।
डॉक्टर साहब, कार्यक्रम हमारा अंतिम चरण में है। चलते चलते आपसे हमारे दर्शकों के लिए संदेश लेना चाहेंगे कि वे क्योंकि अभिभावक जो है वे ही बच्चों को तैयार करते हैं और बच्चे स्वस्थ रहेंगे, सशक्त होंगे तभी देश जो है वो समृद्ध बनेगा। तो अभिभावकों के लिए खास तौर पर क्या संदेश देना चाहेंगे?
मेरा एक ही आप लोगों से निवेदन है कि बच्चे को जन्मते ही पहले घंटे में माँ का दूध, जो गाढ़ा पीला दूध जो है वो पिलाना शुरू करें। छः महीने तक लगातार माँ का दूध दें, उसमें कोई अडल्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। किसी के कहने से, किसी टीवी पे देखने पे, किसी चैनल पे देखने से आप उस बच्चे को कुछ भी अलग से ऐड नहीं करें। छः महीने तक सिर्फ माँ का दूध पिलाएं, उसके बाद आप उसको एडिशनल फूड जो है, जो सप्लीमेंट्री फूड्स हैं, कॉम्प्लीमेंट्री फूड्स हैं, वो डॉक्टर की सलाह से है, जो आंगनबाड़ी बहन जी हैं उनसे किसी से सलाह लेके आप अपना वो शुरू करें। किसी के भी कहने से कोई भी गोटी, कोई भी आहार, कोई घासा, कुछ भी चीज़ नहीं दें, बच्चों के लिए नुकसानदेह है। सब बच्चों को वैक्सीनेशन कराएं जो सरकार ने सबको मुफ्त में दे रखा है। जो बहुत बड़े बड़े वैक्सीन्स थे, जो टीके होते थे, जो बहुत कॉस्टली हैं, लगभग उनकी कीमत बाज़ार में जाएंगे तो दो से तीन हज़ार होती है, वो सरकार मुफ्त दे रही है, वो लगाया जाना चाहिए रेगुलरली, जिससे आप बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ेगी। सारे फ्रूट्स जो सीजनल फ्रूट्स हैं वो सब खिलाएं। मोटे अनाज खिलाने की बच्चों को आदत डालें। एक साल तक बच्चों को ये आदत डालें कि घर की चीज़ें खाना ज़्यादा ज़रूरी है, बाहर की चीज़ें बाद में दें। बाद में बच्चे क्या है, आर्ग्यू करने लग जाते हैं तो बाद में आपकी बात मानेंगे नहीं। तो इन चीज़ों को शुरू से ये आदत डालें कि घर की चीज़ें खाएं, जैसे घर वाले खाएं, और सारे घर वाले एक साथ बैठकर खाना खाना शुरू करें, जिससे क्या है कि बच्चे ये कल्चर डेवलप होता है वो सीखें।
डॉक्टर साहब, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने तमाम प्रश्नों का बहुत सहजता से, सरलता से आपने जवाब दिया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
और निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि कुछ परिवर्तन अपने आप से करना प्रारंभ करें। जिस तरीके से डॉक्टर साहब ने कहा कि सामूहिक रूप से भोजन करें, सब एक साथ बैठकर भोजन करेंगे तो बच्चे आपको देखकर ज़्यादा सीखते हैं, आपकी सुनने के बजाय आपके भोजन में जो चीज़ें शामिल हैं वे उन बच्चों के भोजन में भी होंगी। मोटा अनाज शामिल कीजिए, हरी पत्तेदार सब्जियाँ शामिल कीजिए भोजन में, और साथ ही शामिल कीजिए रंग रिंग रंग बिरंगे फल। और उसी प्रकार से जिस तरीके से रंग बिरंगे फल आपके भोजन में शामिल होंगे, जीवन में उसी प्रकार के रंग फैलते रहेंगे। सभी स्वस्थ रहें, संपन्न रहें, समृद्ध रहें, तभी राष्ट्र भी संपन्न, सशक्त और समृद्ध बनेगा। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ इस कार्यक्रम को देते हैं विराम। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।